तो दोस्तों फाइनली infosys ने अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट यहां पर डिक्लेयर कर दिए हैं। सबसे पहले हम आपके लिए ये न्यूज़ लेकर आ रहे हैं जिसमें हम कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं infosys के रिजल्ट को। साथ ही साथ infosys ने अपने इन्वेस्टर्स के लिए, अपने शेयर होल्डर्स के लिए फाइनल डिविडेंड भी डिक्लेयर किया है। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। आप देख सकते हैं infosys के बोर्ड मीटिंग्स के आउटकम्स यहां पर निकल कर आ चुके हैं, जिसमें सबसे पहले अगर हम कंपनी के यानी कि infosys के डिविडेंड की बात करें तो infosys ने यहां पर रिकमेंड किया है सिक्सटीन रुपीस पर शेयर्स का फाइनल डिविडेंड, यानी कि ऑलमोस्ट अगर हम इसकी फेस वैल्यू से इसे कैलकुलेट करें तो लगभग 320% का डिविडेंड यहां पर कंपनी ने क्वार्टर फोर के अंदर डिक्लेयर किया है। काफी बड़ी खुशखबरी infosys के शेयर होल्डर्स के लिए ये निकल कर आ रही है। अब बिना किसी देरी के सबसे पहले रिजल्ट की बात कर लेते हैं। तो यहां पर मैंने आपके सामने कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट ओपन कर रखे हैं, जिसमें सारे फिगर्स आपको रुपीस इन करोड़ में देखने को मिलने वाले हैं। तो वन बाय वन सभी चीजें हम डिटेल में यहां पर एक्सप्लेन करते हुए चलेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं infosys के revenue from operation plus other income के बारे में। तो क्वार्टर फोर के अंदर कंपनी ने जो टोटल इनकम जनरेट करी है वो है बत्तीस हज़ार नौ सौ तेरह करोड़ रुपए की, जो कि लास्ट क्वार्टर में यानी कि क्वार्टर थ्री के अंदर बत्तीस हज़ार तीन सौ उनासी करोड़ रुपए की थी। यानी कि कंपनी के क्वार्टर थ्री के कंपैरिजन में क्वार्टर फोर में कंपनी का जो रेवेन्यू है वो काफ़ी अच्छा इंक्रीज हुआ है। और अगर हम इसे लास्ट ईयर से कंपेयर करें, लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में कंपनी ने छब्बीस हज़ार आठ सौ छप्पन करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट करा था, जो कि इस क्वार्टर में बढ़कर बत्तीस हज़ार नौ सौ तेरह करोड़ रुपए पर पहुंच गया है। यानी कि ओवरऑल काफी शानदार जंप हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम overall quarter four financial year 2022 को फाइनेंशियल ईयर 2021 से कंपेयर करें तो वहां पर भी हमें लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए की जंप कंपनी के रेवेन्यू के अंदर देखने को मिल रही है। अब अगर हम बात करें कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस के बारे में तो क्वार्टर फोर के अंदर कंपनी ने पच्चीस हज़ार तीन सौ सत्तर करोड़ रुपए के एक्सपेंसेस डिक्लेयर किए रहे हैं, जो कि क्वार्टर थ्री के अंदर चौबीस हज़ार चार सौ छत्तीस करोड़ रुपए के थे और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर के अंदर उन्नीस हज़ार नौ सौ इक्कीस करोड़ रुपए के थे। तो कंपनी के एक्सपेंसेस भी यहाँ पर बढ़े हैं, लेकिन क्या कंपनी के प्रॉफिट के ऊपर इसका काफ़ी बड़ा इंपैक्ट पड़ा है? तो अगर हम infosys के प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात करें तो क्वार्टर फोर में कंपनी ने पाँच हज़ार छः सौ पंचानवे करोड़ रुपए का profit for the period declare किया है, जो कि लास्ट क्वार्टर में पाँच हज़ार आठ सौ बाईस करोड़ रुपए का था। यानी कि क्वार्टर थ्री के कंपैरिजन में क्वार्टर फोर में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो डिक्लाइन हुआ है। जी हाँ दोस्तों, और अगर इसे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपेयर करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो 600 करोड़ रुपए की जंप है। तो overall year on year basis पर तो रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर जो रिजल्ट है वो थोड़े से प्रॉफिट के कारण हमें वीक देखने को मिल रहे हैं। अब अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल ईयर 2022 का ओवरऑल प्रॉफिट की बात करें तो बाईस हज़ार एक सौ छियालीस करोड़ रुपए का कंपनी ने यानी कि Infosys ने 2022 में प्रॉफिट डिक्लेयर किया है, जो कि लास्ट ईयर उन्नीस हज़ार चार सौ तेईस करोड़ रुपए का था। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो नंबर्स काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर नंबर्स डिक्लाइन हुए हैं, जिस कारण से कंपनी का जो अर्निंग पर शेयर रेशियो है वो भी हमें डिक्लाइन होते हुए देखने को मिल रहा है। तो अगर आप रिजल्ट की कुछ की हाईलाइटेड पॉइंट्स यहाँ पर देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, जहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर रेवेन्यू के अंदर लगभग 20% की ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है और फाइनेंशियल ईयर की बात करें ओवरऑल तो 19% की ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। नंबर्स अच्छे निकल कर आए हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर यहाँ पर थोड़े से प्रेशर में नंबर हमें देखने को मिल रहे हैं। तो यदि आपने भी Infosys के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो यहाँ पर आपको पैनिक नहीं लेना है, नंबर्स इतने भी ख़राब नहीं है। Infosys आने वाले टाइम में और काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको बनाकर दे सकती है। ओवरऑल शॉर्ट टर्म का व्यू है तो यहाँ पर सोलह सौ नब्बे रुपये के स्टॉप लॉस को ध्यान में रखते हुए आप time to time profit booking कर सकते हैं। अगर आपका लॉन्ग टर्म का व्यू है तो यहाँ पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।